हाय गाइस, बहुत दिनों से मैं वेट कर रहा था इस Laptop का, क्योंकि Asus ने मेरे को प्रॉमिस किया था कि ये जो यूनिक और जो जितना स्पेशल है Laptop है वो लोग मेरे को भेजेंगे Laptop, क्योंकि मुझे आप लोग को दिखाना था। चलो मैं बताता हूँ क्यों ये स्पेशल अनबॉक्सिंग करके। वैसे इस Laptop का नाम है Asus ROG Flow Z13 acronym। वैसे Acronym यहाँ पर जो है ना एक लग्जरी ब्रांड का नाम है और बहुत कुछ मिलता है बॉक्स में और इतनी अच्छी पैकेजिंग है, हर एक चीज़ एयर टाइट आई है, जैसे कि ये 130 वॉट का चार्जर है और एक बहुत अच्छा पाउच भी दिया है जिसके अंदर हम एक्सेसरीज रख सकते हैं। और ये जो आप देख रहे हो ना ये स्ट्रैप्स है और इनका ना बहुत मस्त यूज लिया है Asus ने, दिखाऊंगा। और Asus ने इस Laptop के साथ ना ये स्टाइलस भी दिया है और इसके साथ हमें डिफरेंट डिफरेंट टिप्स भी मिलती है। और ये है Laptop का मेन बॉक्स, खुलते ही हमें डॉक्यूमेंटेशन मिलती है और एयर टाइट कर रखा है यार फिर से Laptop को। ये काफी अच्छी पैकेजिंग लगी, मैं फर्स्ट टाइम इसको देख रहा हूँ, बहुत डिफरेंट Design लग रहा है इसका। पता है गाइस, जितना मैं इस Laptop को देख रहा हूँ ना उतने ही अलग अलग थॉट्स आ रहे हैं। मतलब बहुत फ्यूचरिस्टिक तो है ही दिखने में, बट पता है मेरे माइंड में क्या थॉट आया इसको पहली बार देख के, जैसे कि कुछ मूवीज नहीं होती वो साई-फाई जिसके अंदर एक सीक्रेट एजेंट आता है और उसके पास एक ऐसा Laptop होता है जो बहुत कूल दिखता है, उनमें से एक है ये। बट कैसा है ये Laptop रियल लाइफ में, मैंने पूरे अच्छे से टेस्ट कर लिया है। स्टार्ट करने से पहले बता दूं, मेरा नाम है संचित, चैनल का नाम है TechBar. मैं आप लोग का टेक खरीदने एक्सपीरियंस बेटर करना चाहता हूं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लो, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ इसका Design में, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। पता है इस Laptop को Design करने में किसने हेल्प करी है? वही सेम बंदे ने जिसने आयरन मैन का सूट Design किया था। I think इसीलिए भी ये Laptop जो है बहुत रॉ और रगेड लुक देता है यार, नो डाउट काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगता है ये रियल लाइफ में देखने में। और पता है क्या, इस Laptop का जो पूरा मेन एरिया है, जो पूरा टॉप वाला हिस्सा है, ये प्योर एल्यूमिनियम एलॉय से बना हुआ है। और ये देखना, मैं इसे जोर से खींचूंगा, कीबोर्ड डिटैच हो जाएगा। और मज़े की बात यह है कि प्योर एल्यूमिनियम एलॉय यूज़ करा है, अच्छे अच्छे मटेरियल यूज़ करने के बाद भी 1.1 kg का है ये वाला पार्ट पूरा। कीबोर्ड लगाने के बाद 1.3 kg हो जाता है इसका वेट। और अभी तक आपने नोटिस कर लिया होगा कि इस Laptop में कोई भी हिंज नहीं है, जस्ट किक स्टैंड दे रखा है जिसके सपोर्ट पे Laptop खड़ा हो जाता है। और जैसे कि मैंने बताया कीबोर्ड तो डिटैचेबल है, कीबोर्ड जैसे हट जाता है ना तो ये टैबलेट की पूरी फीलिंग देता है। और हाँ, ये टच स्क्रीन Laptop भी है, मतलब बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है इसका टच स्क्रीन। इनफैक्ट ये जो बॉक्स में यहाँ पर स्टाइलस दिया है, ये पेन लिटरली बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। और अच्छा किया कि Asus ने यहाँ पर टाइप सी पोर्ट दिया है इसको चार्ज करने के लिए। इंटरेस्टिंग और फन पार्ट अभी खत्म नहीं हुआ, आपको मैं दिखाता हूँ। इस Laptop के चारों साइड है ना रबर कॉर्नर्स मिलते हैं, जिससे अगर ये Laptop गिर जाए तो ये इम्पैक्ट सह सके। इनफैक्ट इन्हीं कॉर्नर्स में हमें चारों साइड हुक भी मिलते हैं और इन हुक्स की वजह से ना हम इस Laptop को तीन अलग-अलग तरीके से यूज़ कर पाते हैं। जैसे कि मैं इसको ब्रीफ केस मोड बना सकता हूँ। सीरियसली ऐसा लगता है कि मैं एक ब्रीफ केस लेके घूम रहा हूँ। सेकंड, यहाँ पर शोल्डर मोड भी मिलता है जो कि स्लिंग बैग की तरह लग जाता है, बहुत कूल लगता है यार। और थर्ड मोड मेरा फेवरेट है, ये है प्रोड्यूसर मोड, जिसमें आप Laptop को अपने आगे मतलब एक तरीके से टांग कर काम कर सकते हो। नो डाउट ये अलग-अलग मोड्स इस Laptop की सुपर इंटरेस्टिंग चीज है। अब और बताता हूँ, इस Laptop में ना एक बहुत यूनिक पोर्ट मिलता है। R O G X G mobile interface इसको बोलते हैं। अभी इसके थ्रू हम ई जी पी यूज़ को कनेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको टाइप सी पोर्ट चाहिए हो तो वो इसी के अंदर मिल जाता है। इनफैक्ट इससे ऊपर वाला जो टाइप सी पोर्ट है ना, ये थंडरबोल्ट 4 सपोर्ट करता है और इसके राइट साइड जो है हमें three point five M M headphone jack और U S B type A भी मिल जाता है। लाइक सारे के सारे पोर्ट्स मुझे सही लगे। इनफैक्ट यहाँ पर एक मोबाइल फ़ोन की तरह वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन मिलता है जिसको और इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स दे रहा है। मज़े की बात, इस Laptop के अंदर हमें माइक्रो एसडी कार्ड का भी स्लॉट मिलता है। फिर मैंने ढूंढा कि वो पोर्ट है कहाँ पे, पता है कहाँ निकला? इस किक स्टैंड के नीचे यहाँ पर एक कंपार्टमेंट है, उसके अंदर ऐसे स्लाइड होगा तब लग सकता है माइक्रो एसडी कार्ड। और अब मैं इसका कीबोर्ड दिखाता हूँ क्योंकि यहाँ पर भी बहुत स्टाइलिश चीज़ें यूज़ करी है इन लोगों ने। सबसे पहले इस कीज़ को ध्यान से देखो, डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आपको कलर्स तो दिख ही रहे होंगे, बट जो अल्फ़ाबेट्स है वो भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लिख रखे हैं। जो इसको स्टार्टिंग में मैं जब इसको यूज़ करना स्टार्ट किया तो कंफ्यूजिंग था, बट धीरे धीरे मैं फिर यूज़ टू हो गया। बट वैसे जो यहाँ पर हमें ट्रेवल मिलता है कीबोर्ड का वो काफ़ी सही लगा। और डिटैचेबल होने के बाद यहाँ पर बैकलिट भी दिया है तो आप अंधेरे में यूज़ कर सकते हो, अच्छी चीज़ है। बाकी जो ट्रैक पैड है वो डिसेंट साइज का है और विंडोज जेस्चर्स को सपोर्ट करता है। बाकी इस Laptop के बॉटम दोनों साइड जो है स्पीकर्स मिलते हैं, जिसका आउटपुट मुझे एक्चुअली में काफ़ी लाइक वीक लगा। तो अब जो है आ, मैं रियल टेस्टिंग करने के लिए बैठा हूँ, तो आप लोग देख सकते हो भाई कैसा है ये। मैं सब आप लोगों पे छोड़ देता हूँ। एक और यूनिक चीज़ है इस Laptop की कि यहाँ पर दो कैमरास मिलते हैं। तो जो यहाँ पर हमें फ्रंट में मिलता है वो 5 मेगापिक्सल का है और एक बैक साइड में कैमरा मिलता है जो कि 13 मेगापिक्सल का है, वो भी डिसेंट फोटोज खींच रहा है। अगर मैं इस Display की बात करूँ ना तो ये भी बहुत प्रीमियम है, काफ़ी लाइक हाई एंड चीज़ें लेकर आ रहा है। ये 13.4 इंच की Display है जो कि क्वाड एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आ रही है और 165 हर्ट्ज का यहाँ पर रिफ्रेश रेट है। सिंपल शब्दों में बताऊं तो ये एक मिनी एलईडी पैनल है जो कि बहुत अच्छा होता है। इनफैक्ट एप्पल मैकबुक प्रो के अंदर भी ये मिनी एलईडी पैनल यूज होता है। और पता है क्या, अगर किसी भी Display को आरओजी नेबुला Display बोला जा रहा है तो उसके पीछे ना कुछ क्राइटेरिया होते हैं जो कि फुलफिल करने पड़ते हैं, जैसे कि 3 मिली सेकंड का रिस्पॉन्स टाइम होना चाहिए और 100% D C I P three भी और मिनिमम 500 निट्स की ब्राइटनेस होनी चाहिए, पेंटोन की वैलिडेशन और डॉल्बी विजन एच डी आर का सपोर्ट भी होना चाहिए। और अच्छी बात यह है कि ये सारी चीजें इस Laptop की Display में है। और मैंने इस Laptop की Display को टेस्ट करा है, मैंने इसमें आर प्लेनेट देखा, बहुत अच्छा आउटपुट आया था, लाइक स्टनिंग मैं बोल सकता हूँ, चाहे कंटेंट क्रिएशन के लिए या फिर कंटेंट कंजप्शन के लिए मेरे हिसाब से अच्छी Display. और ये जो फ्रंट कैमरा है ना, इसमें विंडोज हेलो का भी सपोर्ट मिलता है, इसका मतलब यहाँ पर फेस स्कैनिंग मिलती है तो ईजिली खुल जाता है Laptop फेस से। अगर Battery की बात करें ना तो यहाँ पर 56 वॉट आवर की Battery मिल रही है और यहाँ पर ये पीडी चार्जिंग सपोर्ट करता है 130 वॉट की। और इसी वजह से Asus क्लेम करता है कि 30 मिनट में 50% ये Laptop चार्ज हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा।
इस Laptop में इतने छोटे से फॉर्म फैक्टर में कमाल का हार्डवेयर डाला हुआ है। इसमें पता है क्या, इंटेल 13 जेन कोर i9 तो मिलता ही है, 3900H सीरीज वाला प्रोसेसर है। इस प्रोसेसर में 6 Performance कोर मिलते हैं, 8 एफिशिएंसी, और पता है इसकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड कितनी है, 5.4 गीगाहर्ट्ज़। और इतने से Laptop में यहाँ पर डेडिकेटेड जीपीयू भी मिलता है RTX 4070। वैसे इस Laptop में मग स्विच भी मिलता है। और अगर मैं रैम की बात करूँ तो थर्टी टू जीबी की है, सिक्सटीन सिक्सटीन जीबी की दो लगी हुई है और 5200 मेगाहर्ट्ज़ की है। और जो एस एस डी है वो भी काफ़ी फास्ट है, वन टी बी की जेन फोर। और क्योंकि इस Laptop का जो फॉर्म फैक्टर है वो बहुत डिफरेंट देखने को मिलता है, तो फैंस भी हमें बहुत डिफरेंट लोकेशन पे मिलते हैं, लाइक ऊपर वाली साइड मिलते हैं तो अपवर्ड्स जाते हैं लाइक एयर। अगर बेंचमार्क्स की बात करूँ तो मैंने सारे इंपॉर्टेंट बेंचमार्क्स रन करे, चाहे फिर वो पीसी मार्क टेन हो, सिनेबेंच, गीक बेंच, सब में फैंटेस्टिक यहाँ पर हमें रिजल्ट्स देखने को मिले। और क्योंकि यहाँ पर ये आई नाइन एच सीरीज़ का ऑटोमेटिकली Performance तो अच्छी आनी थी, बट रियल वर्ल्ड की बात करूँ तो उसकी टेस्टिंग मैंने अलग करी है। इसकी पावर का अंदाजा पता मुझे कब हुआ, जब मैंने लाइट रूम पे 1600 फोटोज को इंपोर्ट किया, हाफ जेपेग थी हाफ रो, और इस Laptop ने 6 मिनट 25 सेकंड में एक्सपोर्ट कर दिया यार। बात यहाँ खत्म नहीं होती, जब मैंने प्रीमियर प्रो की टेस्टिंग करी तो मैंने फोर के थर्टी एफ पी एस की फुटेज डाली, 30 मिनट की फुटेज थी, और फिर एक्सपोर्ट करी लाइट कलर ग्रेडिंग के साथ, और 11 मिनट 8 सेकंड में इसने एक्सपोर्ट कर दिया यार। फिर इसके बाद मैंने हैंड ब्रेक पे टेस्टिंग करी, 30 मिनट की जो फुटेज है ना फोर के थर्टी एफ पी एस की, उसको कन्वर्ट करा ten eighty P thirty F P S पे, 17 मिनट्स 56 सेकंड में इसने कन्वर्ट कर दिया। और ये सारे के सारे रिजल्ट्स जो है फैंटेस्टिक बोलेंगे भाई। खैर इस Laptop में मैंने गेमिंग भी करी है। सबसे पहले मैं आपको ई स्पोर्ट टाइटल्स के बारे में बताता हूँ। और हाँ, मैंने गेमिंग जो है टेन एटी पी पे करी है, लाइक क्वाड एच डी पे नहीं करा। सबसे पहले सी एस गो मैं आपको दिखाता हूँ। लो सेटिंग पे ना 150 से 300 एफ पी एस से Laptop दे रहा था यार। फिर इसके बाद जब मैंने वैलोरेंट खेला ना तो वहां पर भी लो सेटिंग पे 250 से 350 एफ पी एस मिल रहे थे। और पता है क्या, जो 165 हर्ट्ज की Display ना पूरा यूज में आ रही है यार। टेस्टिंग यहाँ नहीं खत्म करी मैंने, फिर मैंने ट्रिपल ए टाइटल्स खेले, जैसे कि मॉडर्न वॉरफेयर 2 खेला, और इस बार सारे ट्रिपल ए गेम्स है ना क्वाड एच डी पे मैं खेल रहा था। और ये गेम मैंने अल्ट्रा सेटिंग्स पे चला रखा है और 70 से 100 एफ पी एस मुझे देखने को मिले। फिर इसके बाद मैंने ऑब्वियसली जी टी ए 5 भी चलाया, वेरी हाई सेटिंग्स पे मैंने पूरा गेम प्ले किया है और 75 से 110 एफ पी एस मुझे मिले। और क्योंकि ये Laptop रे ट्रेसिंग भी सपोर्ट करता है तो मैंने स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस भी खेला। इस गेम में ना मैंने सारी सेटिंग्स को मैक्स आउट कर दिया और R T X ray tracing on करने के बाद भी ना 60 से 90 एफ पी एस ये Laptop मेरे को दे पा रहा था। मैं सीरियसली आप लोग को बता रहा हूँ, मैं शॉक था कि इतने छोटे से Laptop में कैसे किया है ASUS ने कि इतनी कमाल की Performance दे दी और थर्मल्स भी मैनेज कर लिए। और पता है क्या, Software डिपार्टमेंट भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। खैर यहाँ पर विंडोज 11 मिलती है और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्री इंस्टॉल है, वैसे ब्लोटवेयर बिल्कुल ना के बराबर है, बट यहाँ पर आर्मरी क्रेट एप्लीकेशन मिलती है और इस Software में ना आप लिटरली सब कुछ कंट्रोल कर सकते हो। Performance मोड तो चेंज हो ही जाते हैं, जीपीयू स्टैट्स तो लाइक दिख ही जाते हैं, बट इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो कि आपको कितने एफिशिएंसी और कितने Performance स्कोर एक्टिव चाहिए। ये कंट्रोल होना अपने हाथ में मुझे बहुत फैंटेस्टिक चीज लगी। सारी बातें मैं इस Laptop की बता चुका हूँ और Conclusion बड़ा सिंपल सा है यार। जो चीज़ यहाँ पर ASUS ने करी है ना ये मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ, मैंने आज तक नहीं देखा है जो ये Design है। और एक लग्जरी ब्रांड के साथ टाई अप करना ना, ऐसे कोलैबोरेट करना, मेरे को ये फैंटेस्टिक मूव लगा है, क्योंकि Laptop वर्ल्ड बोरिंग हो जाता है यार, रिपीटिव भी साउंड करने लगता है, बट ऐसी चीज़ें जब आती रहती है ना तो वो थोड़ा सा लाइक मसाला ऐड कर देती है पूरी इंडस्ट्री में। खैर इसका प्राइस 2,85,000 है, जो कि बहुत सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, क्योंकि यहाँ पर लग्जरी ब्रांड के साथ टाई अप है तो यहाँ पर हायर साइड पे करना ही पड़ेगा अगर आप इसको खरीदने का प्लान कर रहे हो। और चीज़ भी थोड़ी डिफरेंट है तो जनरली ये हायर साइड ही रहती है, बिल्कुल आप पे डिपेंड करना है कि आपको इतना स्पेंड करना है कि नहीं। खैर आपको कैसा लगा है Laptop नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो, मज़ेदार लगी हो तो नीचे लाइक बटन है, क्लिक कर दो, और सब्सक्राइब करके हमारे TechBar Army को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी में बिलीव रखते हैं। अगले मिलते हैं, thanks for watching, bye bye guys.